नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में। एक आयुर्वेदिक मेडिसिन जिसका नाम है cipzer Halwa Gheekwar. cipzer Halwa Gheekwar के क्या फ़ायदे हैं, इसे कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, इसे कौन इस्तेमाल कर सकता है, किस बीमारी में ज़्यादा कारगर माना जाता है, ये सारी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले समझते हैं ये cipzer Halwa Gheekwar होता क्या है। ये cipzer Halwa Gheekwar सर्दियों के मौसम में सबसे ज़्यादा लाभकारी माना जाता है। cipzer Halwa Gheekwar में विटामिन ए, एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होता है। जोड़ों की अकड़न में लाभकारी होता है। cipzer Halwa Gheekwar सर्दी जुकाम में काफ़ी लाभकारी माना जाता है। cipzer Halwa Gheekwar में vitamin A, E, C, E, vitamin B twelve और फोलिक एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है। यदि कोई महिला प्रेग्नेंट है, उसे प्रेगनेंसी कंसीव हो गई है, तो आप इस हलवा का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जो फॉलिक एसिड है और जो इसमें विटामिन है वो आपके बच्चे के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभकारी हो सकता है। cipzer Halwa Gheekwar दर्द निवारण के रूप में काम करता है और खांसी जैसे संक्रमण से हमें लड़ने से बचाता है। cipzer Halwa Gheekwar यातायात भी ठीक करता है। cipzer Halwa Gheekwar जोड़ों एवं शरीर में दर्द, शरीर में अकड़न में आराम मिलाता है। cipzer Halwa Gheekwar के खाने से सर्दी नहीं लगती है, यानी कि आप इसे ठंडे के मौसम में रेगुलर डेली लाइफ में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में ही इसे खाने से खांसी, खराश, अस्थमा, कफ में आराम, पाचन तंत्र को भी ये ठीक करता है, आपके डाइजेशन सिस्टम को इम्प्रूव करता है। इसके खाने से आप मोटे भी हो सकते हैं। बात करते हैं cipzer हलवा, ये जो इसमें एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं ये हमारे स्किन के त्वचा को, स्किन यानी त्वचा को भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देते हैं। इसे निहारते हैं और जो स्किन में जो सिकुड़न हो जाती है उसे ठीक करते हैं, यानी कि हमें एक चमकदार स्किन बनाने में मदद करता है। cipzer Halwa Gheekwar त्वचा की देखभाल से लेके बालों की खूबसूरती, घावों को भरने और कैंसर की परेशानी से राहत दिलाने में भी काफ़ी मददगार माना जाता है। बात करते हैं इसके कुछ इंग्रेडिएंट्स के बारे में। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स के बारे में हम बताते हैं। इसमें पाया जाता है मग अखरोट, मग बादाम सिरिन, मग नारजिल, मुसली सफ़ेद, मुसली सेनभाल, घिकावर सफ़ेद, साकार सफ़ेद, मेध गनगुम।
ये जो इंग्रेडिएंट्स हैं ये सारे के सारे आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स हैं, इसके कोई हानिकारक इफेक्ट नहीं है, ये आपके बॉडी पे कोई हानि नहीं पहुंचाने वाली है। बात करते हैं इसे खाने के इस्तेमाल के बारे में, इसे कैसे आप खा सकते हैं। जो इंसान 18 साल से या 12 साल से ऊपर का है उसे आप 12 ग्राम दे सकते हैं, 12 से 18 साल की उम्र के बच्चों को या महिलाओं को। जो 18 साल से ऊपर हैं वो 25 ग्राम सुबह में या रात में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसे दूध के साथ भी खा सकते हैं और इसे आप पानी के साथ भी खा सकते हैं। ये पूरी जानकारी हो गई है cipzer Gheekwar के बारे में। और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। इस मेडिसिन को यदि आपको मंगाना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां जाके आप इस मेडिसिन के बारे में और भी जानकारी ले सकते हैं, या आपकी स्क्रीन पे नंबर होगा वहां पे आप कॉल करके इस मेडिसिन के बारे में जानकारी और भी ले सकते हैं। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई मेडिसिन के साथ।